नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
फातिमा सना शेख बॉलीवुड की एक पॉपुलर एक्ट्रेस है। फातिमा ने साल उन्नीस सौ सत्तानवे की फिल्म चाची 420 में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था। 2016 में आई फिल्म दंगल से फातिमा सुर्खियों में आ गई। दंगल फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई की थी। एक इंटरव्यू में फातिमा ने बताया कि वो आमिर को बहुत रियल और ईमानदार मानती है। फातिमा ने यह भी कहा कि दंगल फिल्म के ऑडिशन के समय 21,000 लड़कियों में से उनका सिलेक्शन हुआ था। फातिमा सना शेख ने बचपन की बातें याद करते हुए कहा, मैं 4 या 4.5 साल की थी जब मैंने फिल्म चाची 420 की थी। मैंने बचपन में ही काफ़ी काम कर लिया था। एक समय पर लगा थोड़ी मस्ती करना जरूरी होता है। फिर जब एक्टिंग करनी वापस से शुरू की तो फिर से स्ट्रगल शुरू हो गया था। फातिमा अपने करियर में दंगल को सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट मानती है। आमिर खान के बारे में फातिमा ने बताया कि वे बहुत रियल, सीरियस, समय पर आने वाले एक्टर हैं। आमिर हमेशा अपनी लाइंस याद करके आते हैं। ऐसा लोगों को जरूर लगता है कि स्टार्स के साथ काम करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। स्टार्स नेचर से बहुत गिविंग होते हैं। फातिमा ने अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान में भी काम किया है। उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए कहा, अमिताभ बच्चन एक बहुत बड़े एक्टर हैं। हम सब ने उनको स्क्रीन पर परफॉर्म करते हुए बचपन से देखा है। मैं खुद को बहुत खुशकिस्मत मानती हूँ कि मुझे इतने बड़े एक्टर्स के साथ काम करने का मौका मिला।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।